अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं class 10th के उर्दू बुक का चैप्टर नंबर 3, जो कि एक अफसाना है यानी कि कहानी है। और हर बार की तरह इस वीडियो में भी हम लोग इस चैप्टर को पूरी तरीके से कंप्लीट करेंगे क्वेश्चन आंसर के साथ। ठीक है, तो इस चैप्टर का नाम देखिए क्या है, फ़रार। बहुत अजीब व गरीब नाम लग रहा है ना सुनकर, फ़रार, ये कैसा चैप्टर है, चैप्टर का नाम है। लेकिन हाँ, और फ़रार का मतलब आप लोग जानते ही होंगे। फ़रार का मतलब आप लोग सुने होंगे ना, कोई किसी चीज़ को लेकर फ़रार हो गया या फिर चोर चोरी कर कर फ़रार हो गया, तो फ़रार का मतलब होता है लेकर भाग जाना। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि इस कहानी में, इस चैप्टर में कुछ चोरी वाली बात होगी या फिर कुछ लेकर फ़रार होने वाला बात होगा, कहानी होगा, इस तरह की घटना ही होगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं रियलिटी बता रही हूँ। इस कहानी का भले ही नाम है फ़रार, लेकिन इस कहानी में ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकर भागने वाली या फिर चोरी करने वाली, ऐसा कुछ भी बात ही नहीं है। मतलब इस कहानी के नाम से और इस कहानी से कोई रिलेशन ही नहीं है, कोई संबंध ही नहीं है। वैसे हम लोग कहानी को समझेंगे, लेकिन ज़रा इसके राइटर यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि मुसन्निफ़ से तो क्वेश्चन पूछ ही देता है, ये नई बात नहीं है। ठीक है, तो इस कहानी के फ़रार नाम के चैप्टर का जो मुसन्निफ़ है, राइटर है, वो है sayyad mohammad mohsin. ठीक है, ज़रा इनके बारे में समझ लेते हैं। ये नफ्सियात के प्रोफेसर हैं। नफ्सियात, नफ्सियात का मतलब होता है साइकोलॉजी। तो ये किसके प्रोफेसर है? साइकोलॉजी के प्रोफेसर हैं। और यहाँ तक कि साइकोलॉजी के प्रोफेसर होते हुए भी इन्होंने अफसाना लिखा, और वही afsana kya hai, फरार। और इनका एक अफसाना है अनोखी मुस्कुराहट, ये बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गया। तो सवाल पूछता है कि sayyad mohammad mohsin का फेमस जो अफसाना है वो कौन सा है, तो आप लोग ये लगाइएगा अनोखी मुस्कुराहट, ये बहुत ही ज़्यादा उस वक्त फेमस हुआ था जब ये लिखे थे तो। ठीक है, चलिए ये तो नफ्सियात के प्रोफेसर हो गए। इनकी पैदाइश देख लेते हैं। इनकी पैदाइश हुई थी 10 जुलाई 1910 को। ठीक है, याद रखने का ट्रिक मैं बताऊं, 10 तारीख, 10 और 10 दोनों में 10 है ना, तो 10 जुलाई 1910। अब 2010 तो होगा नहीं, क्योंकि 2010 में पैदा हुए रहेंगे तो अभी तो वो 11 साल के ही रहते हैं। ठीक है, तो 10 जुलाई 1910 कर देना है, 2010 नहीं। 10 जुलाई 1910 को पटना में हुआ था। और इनकी जो मौत हुई थी, वफ़ात हो गई थी, वो जो 2002 ईस्वी में दिल्ली में हुई थी। भले इनका पैदाइश पटना में, लेकिन इनके, इनका इंतकाल कहाँ हुआ, दिल्ली में हुआ। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। इनके वालिद का नाम सैयद मोहम्मद रशीद था और ये 1926 ईस्वी में Ram Mohan Roy seminary college, अ, स्कूल से क्या हो गए, ये पटना में ही स्कूल था, उसी से मैट्रिक पास किए थे। ठीक है, कुछ डिटेल्स जानना रहता है राइटर के बारे में और इस तरह का क्वेश्चन पूछ लेता है, इसीलिए हर एक एक इम्पोर्टेंट पॉइंट को मैं लिख दी हूँ, आप लोग अच्छे तरीके से याद रखिएगा। ठीक है, आगे देखिए 1931 ईस्वी में नफ्सियात के साथ ही बीए किया। इन्होंने साइकोलॉजी ऑनर्स इसका सब्जेक्ट था बीए में, जो कि उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में उन्होंने पास किया और उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में एमए भी वो नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी से ही किया। बीए और एमए वो साइकोलॉजी से ही किए, पास किए। आगे देखिए, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में शिबा नफ्सियात में सदर शिबा नफ्सियात मुकर्रर हुए। इसका क्या मतलब है? अजीब अजीब नाम है। देखिए, शिबा का मतलब होता है डिपार्टमेंट और नफ्सियात मतलब तो साइकोलॉजी आप लोगों को मालूम ही है। तो डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी के वो सदर शिबा नफ्सियात बन गए, यानी कि उसके प्रेसिडेंट बन गए। डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी के क्या बन गए? प्रेसिडेंट बन गए। आगे देखिए, उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में सबक दोस्त भी हो गए। ये जो डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी के सदर बने थे यानी कि प्रेसिडेंट बने थे, वो प्रेसिडेंट थे उन्नीस सौ चौहत्तर तक और उन्नीस सौ चौहत्तर के बाद वो सबकदोश हो गए, यानी कि रिटायरमेंट हो गया उनका और वो अपना ये जॉब छोड़ दिए प्रेसिडेंट का। ठीक है, आगे देखिए, इनकी तीन किताबें हैं। ठीक है, पहला है अनोखी मुस्कुराहट, जो कि एक अफसानवी मजमुआ है, अफसाना का किताब है, कहानी का किताब है। अभी कुछ देर पहले बताई थी ना, ये बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ था अनोखी मुस्कुराहट। इसमें बहुत ही अच्छा कहानी लिखे थे sayyad mohammad mohsin, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा ये कहानी फेमस हो गया और लोगों को पसंद आया। ठीक है, दूसरा है नफ्सियाती ज़ाविये। ये कहानी का किताब नहीं है, ये साइकोलॉजी का किताब है। नफ्सियाती का मतलब क्या था? साइकोलॉजी। तो नफ्सियाती ज़ाविये साइकोलॉजी का बुक है। और तीसरा है jakhm ke phool, ये ना ये शायरी का किताब है। भले ही ये नफ्सियात के प्रोफेसर थे, लेकिन इन्होंने तीनों चीज़ लिखी, अफसाना भी लिखा, कहानी भी लिखी, साइकोलॉजी का बुक भी लिखा और शायरी का भी बुक लिख दिया। तीनों काम किए थे। और ज़रा इनके बारे में और जानिए, इनके तीन बे, तीन बेटे और चार बेटियां थीं। ठीक है, और ये अपने बीवी के साथ हज भी, हज का भी फ़र्ज़ अदा किए, मतलब हज करने गए थे। ठीक है, ये हो गई sayyad mohammad mohsin के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को जानना ज़रूरी है। अब चलिए हम लोग चलते हैं faraar नाम के चैप्टर की तरफ, इस कहानी को समझते हैं कि आखिर इस कहानी में है क्या। वैसे मैं आप लोगों को ये आप लोगों का दरख्शा का बुक फिर से चैप्टर नंबर थ्री निकाल कर दिखा देती हूँ। ये sayyad mohammad mohsin के बारे में कुछ डिटेल्स दिया गया है और यहाँ से आप लोगों का faraar नाम का चैप्टर स्टार्ट होता है। देखिए यहाँ पर faraar लिखा है, दिख रहा होगा, और यहाँ से कहानी स्टार्ट है और उसके बाद से ये पूरा कहानी लिखा है। ठीक है, वैसे मैं आप लोगों को इस कहानी को बता देती हूँ। इस faraar नाम के चैप्टर में ना चार किरदार हैं। सबसे पहला महमूद, एक मिनट, चार किरदार हैं यानी कि चार, इसमें चार लोगों द्वारा रोल निभाया गया है। पहला है महमूद, दूसरा है अज़ीम, और तीसरा है खालिदा और चौथा है ज़बीदा, ठीक है, सॉरी ज़बीदा इस तरह लिखा है, ठीक है, ज़बीदा। ये चार किरदार हैं और इसमें से जो मेन किरदार है, मेन रोल निभाया है वो है महमूद, और महमूद के नाम पर ही ये कहानी को फ़रार नाम का चैप्टर बनाया गया है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं, ये जो महमूद नाम का लड़का रहता है ना, इसके जहन में, इसके दिल और दिमाग में ये बात बैठ गई रहती है, एक खौफ बैठ गया रहता है कि जो औरत ज़ात होती है वो बहुत ही ख़तरनाक और डेंजर टाइप की होती है, बहुत भयानक होती है। और इसके अंदर वो डर बैठ गया रहता है और ये जब भी, भी औरतों को देखता ना तो उसके अंदर उसके शरीर में हाथ पैर ठंडा पड़ जाता, उसको इतना डर लगता था। और ये ऐसा इसलिए हुआ था कि उसका बचपन अच्छा से नहीं गुजरा था। और ये जो फ़रार नाम का चैप्टर है, एक और बात ध्यान दीजिएगा, ये फ़रार नाम का चैप्टर है ना, ये नफ्सियाती अफसाना है, यानी कि साइकोलॉजी की कहानी है, ठीक है, साइकोलॉजी की कहानी। और इसमें साइकोलॉजी के बारे में ही जिक्र किया गया है कि बचपन, बच्चों का अगर बचपन अच्छा से नहीं गुजरा होता है ना तो उसका असर बाद में दिखाई देता है, बाद में दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो इसमें जो महमूद रहता है उसका बचपन अच्छा से नहीं गुजरा रहता है, उसकी माँ बहुत ही ज़्यादा झगड़ाड़ू और ख़तरनाक टाइप की रहती है, अपने जो शौहर हैं हस्बैंड, उनको हमेशा डांटती फटकारती रहती है। तो होता क्या है, जब महमूद बचपन में अपने कमरे में बैठकर मैथ का सवाल सॉल्व कर रहा होता है तो उसकी माँ पूरा गुस्सा में रहती है और चिल्लाती है महमूद। तब तक ये महमूद का जो आवाज़ है उसके कानों में गूंजने लगता है और वो उठ खड़ा होता है बिना किताब कॉपी समेटे ही, और लग, उसको लगता है कहाँ से खतरे की घंटी बजने लगी, और वो डर के वजह से दौड़ कर जाता है अपनी माँ के पास और अपनी माँ को देखता है कि पूरा गुस्से में क्या हो रही है, उनका बदन काँप रहा है, यानी कि उनका पूरा शरीर काँप रहा है, जैसे कि तेज़ हवा में बरगद का क्या, बरगद का पेड़ हिलता है, डोलता है, ठीक है। उनका चेहरा पूरा लाल अंगारा की तरह खिल रहा था, आँख उभरी हुई थी और पूरा गुस्से में थी। तो फिर चुपचाप जाकर, और ये महमूद के लिए कोई नया बात नहीं थी, इस तरह वो हमेशा होता था, वो उसकी माँ उसी तरह गुस्सा होती थी। तो महमूद बेचारा चुपचाप फरिश्ता की जाकर, फरिश्ता की तरह जाकर अपने मम्मी के पास खड़ा हो गया, अपनी वालिदा के सामने खड़ा हो गया। तो उसकी मम्मी गुस्सा में बोली, जाओ उन्हें बुला कर लाओ। किन्हें बुला कर लाओ, यानी कि तुम अपने पापा को बुला कर लाओ, महमूद के पापा को। तो बेचारा महमूद जाकर बोलता है कि मम्मी, अरे पापा चलिए मम्मी बुला रही है। तो अब वो जो महमूद के वालिद हैं, यानी कि पापा हैं, वो कुर्सी पर बैठे रहते हैं, उठते हैं और बोलते हैं कि भाई मुझसे क्या काम है कि इतना चिल्ला रही हो, और वैसे तो कोई काम होगा नहीं, बताओगी भी नहीं। अब इसकी माँ सुन लेती है ये बात जो उसके पापा बोले रहते हैं, और भी ज़्यादा गुस्सा में हो जाती है। और वैसे बोलती नहीं है लो औरत लो जो इस तरह की झगड़ालू टाइप की होती है, इस तरह बोलने लगती है कि हाँ हाँ मैं ही बेवकूफ़ हूँ, मैं भी, मैं मैं बहुत ज़्यादा बकवास करती हूँ, मैं मैं ही कमीनी हूँ, इस तरह कर कर खूब बोलने लग, बहुत ज़्यादा बोलने लगती हैं, ठीक है। तो उनके जो शौहर होते हैं यानी कि महमूद के पापा, वो बोलते हैं आखिर अब बता भी दो क्या हुआ है। तो बोलती है क्या देख लो कैसे क्या बोल रहे सीधा साधा बन रहे हैं, जैसे कि कुछ किया नहीं हो, सारा फसाद का जड़ तो आप ही हैं। ऐसे औरतें नहीं होती हैं जो बोलती हैं, ठीक है। तो इस तरह वो क्या करती है, उसकी माँ अपने शौहर को डांटती है, महमूद की माँ। तो इस तरह का महमूद पर, उस पर गलत इफ़ेक्ट पड़ जाता है महमूद के माइंड पर। और उसके साथ साथ उस कुछ वो महमूद दस साल का रहता है ना, तो उसके वालिद यानी कि पिताजी की मौत हो जाती है, वो इंतकाल कर जाते हैं। और उसके कुछ ही दिन के बाद उनकी माँ भी क्या हो जाती है, उनका भी इंतकाल हो जाता है। अब महमूद अकेले हो जाता है, यतीम हो जाता है। अब वो चला जाता है अपने मामू के घर। मामू के घर जाता है तो वहाँ से उसकी परेशानी स्टार्ट होती है। वहाँ पर जाकर वो चुपचाप रहता और ज़्यादा वो पढ़ाई में मन लगाता था, ज़्यादा किसी से बात नहीं करता था, स्कूल में जाता है चुपचाप, और यहाँ तक कि उसके दोस्त भी उसे चिढ़ाते थे, ठीक है, उसके सामने खेलते हैं, वो बेचारा चुपचाप रहता। वो इफ़ेक्ट पड़ा है ना बचपन का जो किया गया है उसके साथ, उसका बचपन अच्छा से नहीं गुजरा है, ठीक है। तो होता क्या है, वो धीरे धीरे बड़ा हो जाता है। अब वो यूनिवर्सिटी में पढ़ने चला जाता है बड़ा होकर, तो उसका एक दोस्त रहता है अज़ीम। क्या है? अज़ीम। यहाँ पर दूसरा किरदार आ गया, इसका दोस्त रहता है महमूद का दोस्त, ठीक है। अज़ीम जो होता है ना, वो हमेशा महमूद को बोलता रहता है कि यार तुम्हारे पास दिल ही नहीं है, तुम्हारे सीने में दिल ही नहीं है, तुम्हारे सीने में लकड़ी का टुकड़ा है। इस तरह मतलब चिढ़ाता रहता था अज़ीम महमूद को कि खालिदा किस तरह तुमको देखती है उस तरह मुझको देखती तो आ, मैं क्या कर देता है, ये उस तरह का टाइप का होता है। तो फिर बोलता है महमूद नहीं ऐसा कोई बात नहीं है। अज़ीम कहता है कि ठीक है ऐसा कोई बात नहीं है, तो फिर आ जाओ कल, मैं खालिदा को भी बुलाता हूँ, तुम भी आ जाओ, कल नुमाइश कर लेते हैं, यानी कि कंपटीशन कर लेते हैं, ठीक है। तो कल ये भी महमूद बोलता है हाँ ठीक है मैं कल आ जाऊँगा। जब कल होता है यानी कि कल सुबह होती है तो महमूद जाने वाला रहता है, लेकिन अचानक उसके माइंड में ये बात आती है और उसको ये एहसास होता है कि नहीं मैं गलत करने जा रहा हूँ, ये एक गुनाह है, अब मैं नहीं जाऊँगा, ठीक है। तो अब वो वहाँ पर अज़ीम के पास जाने से वो इनकार कर देता है और नहीं जाता है, और ये बहाना बना देता है कि मेरा तबीयत ख़राब हो गया था अज़ीम से, अपने दोस्त से, और वहाँ पर नहीं जाता है। फिर अज़ीम क्या महमूद महमूद अब अपनी पढ़ाई में पूरा फोकस करता है और एक दिन वह डिप्टी कलेक्टर बन जाता है। अब इतना बड़ा ओहदा पाने के बाद उसके लिए नए नए रिश्ते आने लगते हैं महमूद को। नए नए रिश्ते आते हैं तो उसमें से एक रिश्ते को वो चुनता है, एक लड़की का नाम रहता है ज़बीदा, ठीक है। इस, इसी लड़की से इनका शादी तय होता है महमूद का, ठीक है। और ये इनकी पढ़ाई पूरी नहीं रहती है, अभी ये टेंथ ही क्लास में रहती है, मैट्रिक में ही, जबकि महमूद का, महमूद इन, इसको पसंद कर लिया रहता है, ठीक है। लेकिन उनके घर वाले, ज़बीदा के घर वाले बोलते हैं कि रुक जाओ, अभी मेरी बेटी का मैट्रिक का एग्ज़ाम है, उसके कंप्लीट होने के बाद ही शादी कर दिया जाएगा। तो महमूद रुक जाता है, ज़ाबिदा का मैट्रिक का एग्ज़ाम होता है और वो फर्स्ट डिवीज़न से पास हो जाती है, तो बहुत खुशी होती है, महमूद को भी खुशी होती है कि वाह पास कर दी। अब शादी की तैयारियां धूमधाम से शुरू हो जाती है। महमूद भी पूरा खुशी खुशी क्या करता है, तैयारी करता है, सारे अपने गेस्ट को बुला लेता है अपने शादी में, ठीक है, और बहुत सारे पैसे खर्च करता है अपने शादी में, ठीक है। बेचारा महमूद तो अकेला रहता है। अब क्या होता है, शादी वाले दिन जब वो निकाह करने जाता है अपने ससुराल, वहाँ पर जैसे ही वो अपने ससुराल में कदम रखता है ना, वहाँ पर ढेर सारी औरतें एक साथ दिख जाती है। अब वहाँ पर उसका होश हवास गुम हो जाता है। जो, जो लड़का, जो बच्चा एक औरत को देखकर उतना डरा सहमा हो जाता था कि होश हवास खो देता था, एक साथ उतने सारे औरतों को देखकर उसका होश हवास ही गुम हो गया। उसका पूरा पैर हाथ ठंडा होने लगा, बुखार आने लगे और एकदम सुन सा हो गया, ठीक है। अब उसके मुंह से कुछ भी आवाज़ ही नहीं निकल रही थी, ठीक है। तो वहाँ के लोगों ने उसके क्या बोले जाते हैं, ससुर को, जो कि लड़की के ज़बीदा के बाप रहते हैं, पिताजी रहते हैं, उनको खबर करते हैं कि देखिए लड़का तो कुछ बोल ही नहीं रहा है, निकाह करने आ गया है, ठीक है। तो वो आते हैं तो वो भी कुछ बोलने की, बोलवाने की कोशिश करते हैं कि भाई कुछ बोलो, क्या हुआ है। तो महमूद कुछ नहीं बोलता है, उसका पूरा हाथ पैर सुन्न हो जाता है और ऐसे लगता है कि जैसे कि अभी वो बोलना सीखा ही नहीं है, ठीक है। और वहीं पर महमूद बेहोश हो जाता है, ठीक है। और यहीं पर ये कहानी ख़त्म होती है। लेकिन ये हमें ये सीख देकर जाती है कि अगर बचपन में कोई भी घटना हुई है, अगर बचपन अच्छा से नहीं बीता है, कोई भी बात अगर बच्चों के माइंड में फिट हो जाती है ना, वो घटना घट जाती है, तो उसे वो ज़िंदगी भर मौत मरते दम तक वो याद रखती है। इसलिए बच्चों का जो बचपन है ना, वो अच्छा से गुजरा जाना चाहिए, तभी क्या होगा, वो सक्सेस होगा। यहाँ पर इस कहानी के ज़रिए sayyad mohammad mohsin यही बताने की कोशिश कर रहे हैं, यही लोगों को मोटिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं। साइकोलॉजी से ही ये चैप्टर भरा हुआ है, ठीक है। तो मोटिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों का बचपन अच्छा से गुजारा जाए, ताकि उसका असर अंत तक ना रहे, उसके मौत तक ना रहे। जो भी बचपन में घटना घटती है, जो भी बात होती है बच्चों के सामने, वो बचपन की घटना उसे मौत तक याद रहती है, मरते दम तक याद रहती है। तो यही बात, यही चीज़ को मोटिवेट करने की, लोगों को प्रेरित करने, आगाह करने की कोशिश किए हैं sayyad mohammad mohsin. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब आप बताइए, इसमें फरार नाम का कोई टॉपिक आता है, लेकर भागने वाली बात? फरार का मतलब होता है लेकर भाग जाना। अब इस चैप्टर का नाम है फरार और कहानी दूसरा ही है, ठीक है।
तो इसमें कोई रिलेशन समझ में आ रहा है? आप ही लोग डिसाइड कीजिए ना, कुछ नहीं रिलेशन समझ में, ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ठीक है। तो यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। अब चलिए हम इसके क्वेश्चन आंसर को समझ लेते हैं। Chapter number 3 question answer start. देखिए यहाँ से मुख्तसर तरीन सवालात स्टार्ट है यहाँ से, ठीक है, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर किस शहर में हुई? तो सैयद मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश पटना शहर में हुई। मैं लिख दी हूँ, मैं बोल रही हूँ, जो जो लफ्ज़ मेरे मुंह से निकल रहा है और जो भी बात इस बोर्ड पर लिखा गया है वो हर एक चीज़ इम्पोर्टेंट है। तो ये पटना शहर में मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई थी, ठीक है। दूसरा नंबर सवाल, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की तारीख़ पैदाइश क्या है, यानी कि वो किस तारीख, डेट क्या था जिस दिन वो पैदा हुए? तो 10 जुलाई 1910, ठीक है, क्लियर हो गई बात। तीसरा सवाल, ज़ेर निसाब अफसाना में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का कौन सा अफसाना है? यानी कि इस सिलेबस में, क्लास टेंथ के सिलेबस में sayyad mohammad mohsin का कौन सा अफसाना आपके बुक में है? तो वही बात है जो आप लोग अभी पढ़े, फ़रार, ठीक है। तो लिख दीजिएगा इसका आंसर जे थी ज़ेर निसाब अफसाना में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का फ़रार नाम का अफसाना है। हो गया क्लियर आंसर। चार नंबर सवाल, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के वालिद का नाम बताएं। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के वालिद का नाम लिखी थी मैं, किधर लिखी थी? ये है सैयद मोहम्मद रशीद, ठीक है, वालिद का नाम। आगे देखिए पाँच नंबर सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? यानी कि sayyad mohammad mohsin जो है वो किस टॉपिक पर ज़्यादा उनको ज्ञान हासिल था, किस चीज़ पर वो ज़्यादा फोकस करते थे और वो ज्ञानी थे? तो वो थे नफ्सियात पर। वो सबसे ज़्यादा साइकोलॉजी के साइकोलॉजी टॉपिक पर क्या करते थे, उनको महारत हासिल थी, ज्ञान हासिल था, ठीक है, और इसीलिए वो नफ्सियात के प्रोफेसर भी थे। और बाकी सब तो वो ये उनका मेन एम था, जो उनका जो मेन मोटो था वो था नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी। भले ही वो अफसाना लिखे और शायरी लिखे वो बात दूसरा है, लेकिन उनका जो मौजू पर महारत मिली थी वो थी उनका नफ्सियात, ठीक है। आगे ये पाँच हो गया। देखिए मुख्तसर तरीन सवालात कंप्लीट, अति लघु उत्तरीय। अब आते हैं मुख्तसर सवालात यानी कि लघु उत्तरीय क्वेश्चन पर, प्रश्न की तरफ चलते हैं। पहला नंबर सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की तदरीसी सरगर्मियों पर पांच जुमले लिखे। यानी कि इसमें आप लोगों को डॉक्टर sayyad mohammad mohsin के बारे में, उनके टीचिंग एक्टिविटीज़ के बारे में कुछ लिख देना है। तो आप लोग लिख नहीं सकते हैं कि sayyad mohammad mohsin भले ही नफ्सियात के प्रोफेसर थे, उनका जो मेन एम था, ठीक है, वो प्रोफेसर बनने का था, लेकिन वो अफसाना भी लिखा करते थे, शायरी भी लिखा करते थे और उनका एक अफसाना शाई हुआ अनोखी मुस्कुराहट, जिसको जो बहुत ही ज़्यादा क्या हो गया, फेमस हो गया अनोखी मुस्कुराहट। ये कहानी बहुत, इसमें अनोखी मुस्कुराहट, इसको मैं बता दूं, इस इसका कहानी क्या था अनोखी मुस्कुराहट में। एक लड़की थी रजनी नाम की, ठीक है, वो ना हमेशा लोगों को देखकर, मर्दों को देखकर हमेशा मुस्कुराते रहती थी, हंसती ही रहती थी और यही इसकी आदत बन चुकी थी। एक क्या बोला जाता है, डेली का हॉबी बन चुका था, डेली का इसका रूटीन बन चुका था कि हाँ ये हंसती, जब भी, भी देखेगी हंसेगी, मुस्कुराएगी, ठीक है। और यही बात उसकी आदत लग गई थी। और एक दिन क्या हो गया, इसकी वालिद यानी कि इनके पिताजी का क्या हो गया, मौत हो गया, इंतकाल कर गए। और अपने पिता के इंतकाल पर भी वो मुस्कुराती रही, हंसने लगी, ठीक है। इस तरह का कोई कहानी है और इसी बात से अनोखी मुस्कुराहट उसका नाम रख दिया गया इस कहानी का और इसीलिए बहुत ज़्यादा फेमस हो गया, ठीक है। तो sayyad mohammad mohsin के बारे में आप लोगों को कुछ डिटेल्स लिख देना है उनके टीचिंग एक्टिविटीज़ पर। आगे देखिए 2 नंबर सवाल, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की तसनीफ़ात का जिक्र कीजिए, यानी कि sayyad mohammad mohsin के ऑथरशिप के बारे में लिखना है कि वो क्या क्या लिखे, नफ्सियाती ज़वाए लिखे, उनका अफसाना मजमू अफसानवी मजमुआ है, उनका ये nafsiyati majmua है, shshayri majmua है, इन तीनों के बारे में, मतलब इनके बारे में कुछ ऑथरशिप के बारे में लिख देना है। वो आप लोग खुद लिख लेंगे, उर्दू लिखने आता होगा तो आप लोग लिख नहीं सकते हैं sayyad mohammad mohsin के बारे में। अब कितना मैं बताऊँ sayyad mohammad mohsin, सारे चीज़ तो मैं बता चुकी हूँ, कब पैदा हुए हैं उनकी, वो कब मैट्रिक पास किए, कब बी आई, ये सारी चीज़ें मैं बता चुकी हूँ, आप लोग खुद लिख सकते हैं, ठीक है। तीसरा नंबर सवाल आगे देखिए, महमूद के किरदार पर 5 जुमले लिखना है। ये भी आप लोग महमूद के बारे में मैं तो बता दी हूँ, वो बहुत वैसा टाइप का लड़का रहता है जो औरतों को देखकर क्या करता है, उसको डर लगता है, उसके दिल व जहन में क्या बैठ गई रहती है कि औरत जात बहुत ही ख़तरनाक और डेंजर टाइप की होती है, ठीक है। तो इस महमूद के बारे में आप लोगों को क्या लिख देना है, 5 जुमले लिख देना है, 5 सेंटेंस लिख देना है। तो ये हो गया मुख्तसर सवालात। आगे है तवील सवालात। देखिए तवील सवालात मतलब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जिसमें लंबा लंबा आंसर लिखना रहता है, बहुत बड़ा बड़ा वो वाला क्वेश्चन। इसमें दो ही क्वेश्चन है तवील सवालात में। सबसे पहला सवाल है डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की अफसाना निगारी पर एक मजमून लिखना है। यानी कि sayyad mohammad mohsin क्या थे, एक अफसाना निगार भी थे, अफसाना भी लिखा करते थे, किस्सा कहानी। तो उनकी अफसाना निगारी कैसी थी, वो कैसे कहानी को लिखते थे, कैसे बयान करते थे, उनके बारे में एक मजमून लिख देना है, यानी कि ऐसे लिख देना है। तो आप लोग लिख सकते हैं, लंबा चौड़ा 10-15 जुमला में लिख दीजिए, कंप्लीट हो जाएगा। अभी बोल दूंगी गाय भैंस पर मजमून लिखिए, ऐसे लिखिए, तो आप लोग आसानी से लिख देंगे। तो उसी तरह sayyad mohammad mohsin की अफसाना निगारी पर वो कैसे कहानी को लिखते थे उसके बारे में एक मजमून लिख देना है, हो गई क्लियर बात, ठीक है। आगे है दूसरा नंबर सवाल जो कि लास्ट है, अफसाना फ़रार का मरकज़ी ख़याल बयान करें। यानी कि ये जो अफसाना फ़रार है कहानी, इससे आपको क्या ख़याल आता है, इससे आपको क्या सीख मिलती है, इस अफसाना फ़रार के बारे में आप लोगों को 10-15 जुमलों में, 20 जुमलों में, सेंटेंस में लिख देना है। हो गई क्लियर बात। आप लोगों का चैप्टर 2 क्या होता है, कंप्लीट होता है। अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय, ये तीनों कंप्लीट हो गया। है कोई कंफ्यूजन तो ज़रूर पूछिएगा कमेंट में, ठीक है। और रही बात चैप्टर 4 की, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।